ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है कुम्भ राशी वालू भगवान विश्णुजी के अशिर्वास से 11 मई से 17 मई याने किन 7 दिनों में आपको मिलने वाले हैं धर्ती पर पहली बार ये संकेत जया दोस्तू 11 मई से 17 मई याने किन 7 दिनों में आपका भविश्य बदलेगा खुश्यां आपके घर में जहां करही हैं इन 7 दिनों में आपको बड़ी-बड़ी खुश्केवलियों की प्राप्ती होने वाली हैं आपको बताना चाहेंगे 11 मई से 17 मई याने किन 7 दिनों में भगवान विश्य के किरपा से गुरू पुश्प अमरत योग का निर्वान हुआ हैं जिससे किन 7 दिनों में आपको अपार धन सुक्संपती की प्राप्ती होने वाली हैं यूँ कहें कि खुशियां आपके घर में जहां कर रही हैं अब आपको भगवान विश्यक जी कैसिर्वास से चार उतरब से बड़े-बड़े लाब मिलने वाले हैं बड़े-बड़े सफलताओं की प्राप्ती होने वाली हैं धन लाब होने वाले हैं जा दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको उनी खुशकबरियों को बताने वाले हैं और कहां कहां से आपको सफलताएं मिलेंगी, कहां कहां से आपको धनकी प्राप्ती होंगी और साथ साथ आपको किन किन बातों को लेकर सावधान मी रहना है ग्यारा मई से सत्रा मई शंपून साथ दिन के सटीक रासी फल के बारे में बताएंगे बहुत महत पपून वीडियो हैं बिना काटे बिना स्किप के हुए अपने फायदे के लिए सुरू से लेकर रंत तक पूरा देखना बिलकुल भी वीडियो को मिशना करें जा दोस्तो बहुत महत पपून वीडियो है आप लोगों के लिए वीडियो का के सुरू करें सबसे पहला आप लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं भगवान विशनुजी के सच्चे वक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें जैसरीर विशनुजी रिखें जिसे भगवान विशनुजी का अशिरवाद आपको सीदे प्राप्त होशके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा आपकी राशी वालों के लिए भगवान विशनुजी का अशिरवाद से 11 मई से 17 मई यानि किन 7 दिनों का यह महत्मापोन समय दोस्तों ये बात तो हम सबी जानते ही हैं कि अच्छे लाइफ इस्टाइल के लिए इस दुनिया में हर किसी को अच्छे पैसे की जोड़ है वहीं आपको यह भी बता दें कि पैसे से ही इनसान की हर इक्षा पूरी होती है हर व्यक्ति यही चाता है कि उसके परिवार को हर शुक्षविदा मिले जिसके लिए वह कुछ भी करने को तैयार हो जाता है वहीं आपको यह भी बता दें कि हमारे देश में बहुत सारे लोग आर्थिक रूप से परिसान रहते हैं और चाहते हैं कि आए हो या रुके हुए पैसे जल्द से जल्द प्राप्त हो जाएं जीवन में कोई भी कार्य करने के लिए पैसा बहुत आवश्चक हैं अगर आप अपने बच्चों को उच्छ सिक्षा दिलाना चाहते हैं एक लगजरी कार खरीदना चाहते हैं एक आलिसान घर बनाना चाहते हैं या समाज सेवा करना चाहते हैं तो आपको पैसे की जोट पैसे के बल पर आप कोई भी बड़े से बड़ा कार्य आसानी से कर सकते हैं यही कारण है कि पैसे की प्राप्ती के लिए इंसान कई तरह के उपाई भी करता है वहीं आपको बता दें कि जोतिस सास्तर के अनुशार अब भगवान विश्णुजी के आसिरवास से आपके जी जीवन का अच्छा सफर सुरू होने वाला है। इन दिनों मिल सकती हैं। दूसरों का दिल जीतने में भी इन दिनों कामियाब रहेंगे। कभी कभी आप महसूस कर सकते हैं कि काम में आपका दिल नहीं लग रहा। लेकिन ऐसा थोड़े समय के लिए ही होगा। प्रिपा द्रश्टी इन दिनों बहुत अधिक रहेगी। प्रेम संबंद आपके मजबूत होंगे। सबसे बड़ी बात यह हैं कि भगवान विश्नु जी के आसिरवास से इन दिनों का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है। जल्दबाजी या जो समय आकर कोई भी फैंसला आप ना करें। जो भी कारे करें सोच बिचार कर ही करें। कारोबार में भी व्रद्धी करने से आपका लाब कई गुना बढ़ जाएगा। चाहें तो आप अपने कारोबार में भी इन दिनों व्रद्धी कर सकते हैं। साथ साथ नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी यह समय बहुती अच्छा समय रहेगा। भगवान विश्णुजी के आशिरवास से आपको नौकरी से संबंदित कोई बहुती अच्छी बड़ी खुसकबरी अवस्से ही प्राप्थ होगी। जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा। जिहां दोस्तों आपको बता दें कि अब आपके ऊपर भगवान विश्णुजी की अपार किरपा दरश्टी हो गई है इतने ही नहीं। अच्छे समय की अब शुरुवात हो गई है जिसकी वज़े से आप लोगों को तेजी से सपलता हासिर होगी इतने ही नहीं। साथ साथ आपको अपने गुस्से पर भी नियंतर रखने की आवश्चकता है गुस्से में आकर किसी भी प्रकार का निर्णे आप मत लीजिए वरना आपको हानी का भी सामना करना पड़ सकता है भगवान विश्णुजी की किरपा से आपके जीवन में बहुत से अब बदला आएंगे जो आपके लिए काफी लागदाएक साबित होंगे आपके जो भी अधूरे कार्रे हैं वे अब सफलता पूर्वक इन दिनों पूरे होंगे घर परिवार में खुसियों का आगमन होगा दोस्तों आपको बता दें कि आपके पिछले कुछ सालों से रुके हुई कई आपके बड़े कार्रे अब भगवान विश्णु जी के आसिरवास से इन दिनों सफलता पूर्वक पूरे होंगे आप अपने जीवन में बहुत तेजी से आगे बढ़ेंगे आपके द्वारा की गई कोसिसों से आपके कार्रे सफल होंगे और बड़ी से बड़ी कटनायों क भी आप सामना बहुती आसानी से करेंगे जो व्यक्ति प्रेम प्रसंग में हैं अपने प्यार को हांसिल करने में आपको सफलता मिलेगी प्रेम संबंदित मामलों में आने वाली सभी कटनायों को आप पार करेंगे भगवान विश्णु जी सभी प्रकार की बुराईयों का अंत करेंगे और आपके जीवन में एक नया उदय होगा आपकी आर्थिक इस्थिती काफी मजबूत बनेगी जीवन साती का भी आपको साथ मिलेगा वहीं आपको यह भी बता दें कि भगवान विश्णु जी के आसिरवास से आप अपने जीवन में दिन दुगनी रात अगे में भी इन दिनों परिवर्तन होगा माता पिता का आपको पूरा शेहुक प्राप्त होगा आपकी आर्थिक इस्थिती में अचानक सुधार आएगा वहीं आपको यह भी बता दें कि आप लोगों के जीवन में अचानक से अब कैसारे बदलाव देखने को मिलेंगे व आपको वाहन सुक की भी प्राप्ती होगी परंतु वाहन चलाते समय साफधानी रखनी की आपको अति आवशकता है वाहन नियंतर गती में ही चलाएं आपका स्वास्त उत्तम रहेगा आपकी आर्थिक इस्तिती काफी मजबूद बनेगी प्रेम संबंदों में काफी मदूरत आएगी ज्यां दोस्तों कहना गलत नहीं होगा भगवान विश्नुजी के आसिरवास से आप लोगों के लिए यह समय बहुत अच्छा समय रहने वाला है भगवान विश्नुजी के आसिरवास से आपके समस्त कारें इन दिनों पूर्ण होंगी भगवान विश्नुजी के आ चिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैसरी हरी विश्णु अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद